अनुच्छेद लेखन। यह गद्य की लघु विधा है। किसी विषय को सार रूप में संपूर्णता के साथ प्रस्तुत करना अनुच्छेद लेखन कहलाता है। इसमें विषय का परिचय, उसका संक्षिप्त वर्णन तथा निष्कर्ष सभी कुछ एक ही अनुच्छेद में प्रस्तुत किया जाता है। अनुच्छेद लिखते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना आवश्यक है। अनुच्छेद में विषय का अनावश्यक विस्तार अथवा विवेचन नहीं करना चाहिए। भाषा सरल, सहज और स्पष्ट होनी चाहिए। अनुच्छेद के विषय को 100 से 150 शब्दों में ही संपूर्णता के साथ प्रस्तुत करना चाहिए। अनुच्छेद के वाक्य छोटे-छोटे एवं परस्पर जुड़े होने चाहिए। अनुच्छेद में विचारों का प्रवाह स्पष्ट होना चाहिए। अनुच्छेद का आरंभ सीधे विषय से होता है। इसमें भूमिका या परिचय देने की आवश्यकता नहीं होती। अनुच्छेद लेखन के कुछ उदाहरण। सपने में अंतरिक्ष की यात्रा, संकेत बिंदु, अंतरिक्ष के रोमांचक अनुभव, स्वप्न भंग के पश्चात की स्थिति। सपने देखना मानव का स्वभाव है। सपनों से ही मनुष्य नया करने की प्रेरणा पाता है। मैं भी एक दिन विज्ञान फंतासी देख रहा था। देखते देखते नींद आ गई और मैंने स्वयं को अंतरिक्ष में पाया। मैं एक वायुयान में सवार होकर अंतरिक्ष की सैर कर रहा हूँ। तभी मुझे अपनी पृथ्वी की याद आती है तो उसकी तरफ देखता हूँ। दूर से पृथ्वी नारंगी की तरह दिखाई देती है। अंतरिक्ष में अनेक ग्रह दिखाई देते हैं। चारों तरफ सन्नाटा है। कभी-कभी कोई उल्का पास से गुजर जाती है। तारों के मनमोहक दृश्य दिखाई देते हैं। कभी कोई बड़ा ग्रह दिखाई देता है तो कभी छोटा। तभी सामने से एक पुच्छल तारा नजदीक आता हुआ लगता है और हमारा यान हिलने लगता है। हम गिरने लगते हैं तभी नींद खुल जाती है। मैं स्वयं को जमीन पर गिरा पाता हूँ और पुच्छल तारा फिल्म में से टकरा कर चला जाता है। मुझे राहत की सांस मिलती है तथा मैं ईश्वर का धन्यवाद करता हूँ। रेलवे प्लेटफॉर्म का दृश्य, संकेत बिंदु, प्लेटफॉर्म की भूमिका, गाड़ियों का आवागमन, लोगों की चहल-पहल, विभिन्न दृश्य। रेलवे प्लेटफॉर्म आधुनिक युग में हर व्यक्ति की जिंदगी का अहम हिस्सा बन गया है। यहाँ से यात्री व माल की आवाजाही होती है।
रेलवे प्लेटफॉर्म पर लोहे की विशाल पुल, पूछताछ खिड़की, टिकट खिड़कियाँ, रेलवे लाइनें, जलपान गृह, विश्रामालय, लोहे व लकड़ी के बेंच आदि स्थायी दृश्य हैं। जैसे ही कोई गाड़ी आती है तो चहल पहल बढ़ जाती है। टिकट खिड़कियों पर टिकट लेने वालों की लाइनें होती हैं। लोग अपने प्रियजनों को छोड़ने या लेने आते हैं। चाय वाले अपनी आवाजें लगाते हैं। कुली सामान उठाने के लिए दौड़ते हैं। चारों तरफ हर व्यक्ति भागता हुआ नजर आता है। रेलवे स्टेशन के गेट पर टिकट चेकर खड़ा मिलता है, जो कुछ बेटिकट यात्रियों को पकड़े हुए है। पुलिस उनकी निगरानी कर रही है। रेलगाड़ी जाने के बाद प्लेटफॉर्म सूना हो जाता है। वनों का महत्व, संकेत बिंदु, वनों के लाभ, वनों की कटाई, हानियां, वनों का संरक्षण। वन और मानव का पुराना संबंध है। वन हमें वर्षा देते हैं। वनों से हमें जलाने की लकड़ी, आवास के लिए लकड़ी, खाद्य पदार्थ आदि प्राप्त होते हैं। वनों से पशुओं के लिए चारा मिलता है। वन वर्षा के पानी को नियंत्रित करते हैं। इससे न केवल भूमिगत जल स्तर ठीक रहता है, अपितु बाढ़ भी रुकती है। वनों से मनुष्य को प्राण वायु मिलती है। पृथ्वी पर ऑक्सीजन का सबसे बड़ा स्रोत वन है। मनुष्य स्वार्थ के कारण वनों को काट रहा है। आबादी बढ़ने से वनों की जगह बस्तियां बसाई जा रही हैं। औद्योगिक प्रगति से प्रदूषण बढ़ रहा है। वनों के विनाश से बाढ़ आने लगी है तथा धरती का तापमान बढ़ रहा है, जिसके कारण ऋतु चक्र में परिवर्तन आ रहा है। मनुष्य को चाहिए कि वह वनों को बचाए। शिक्षक दिवस, संकेत बिंदु, शिक्षक का महत्व क्यों मनाया जाता है, विभिन्न कार्यक्रम, संदेश। शिक्षक का महत्व भारतीय समाज में सदैव रहा है। कुछ संतों ने तो गुरु को ईश्वर के बराबर माना है। आज हम राधा कृष्ण के जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। प्रेम की अंधी दौड़ में आज हर क्षेत्र में मूल्यों का श्रेय हुआ है। शिक्षक के सम्मान में कमी भी उसी दौड़ का प्रतिफल है। अतः शिक्षकों के सम्मान की रक्षा के लिए शिक्षक दिवस मनाया जाता है। इस दिन सरकारें कुछ शिक्षकों को सम्मानित भी करती हैं। स्कूलों में छात्र स्वयं शिक्षक बनते हैं। कहीं-कहीं विचार गोष्ठियां आयोजित की जाती हैं। इस दिन शिक्षकों को अपने विचारों की अभिव्यक्ति स्वतंत्रता पूर्वक करनी चाहिए। शिक्षक दिवस का यही संदेश है कि शिक्षक को राष्ट्र निर्माण का दायित्व सही ढंग से निभाना चाहिए। अहिंसा, संकेत बिंदु, अहिंसा का अर्थ अहिंसा कायरता नहीं, अहिंसा के लाभ। अहिंसा का अर्थ है आक्रामक न होना। क्रोध, स्वार्थ व लोभ से मनुष्य हिंसा करता है। अहिंसा इन तीनों पर नियंत्रण करती है। अहिंसा का तात्पर्य कायरता से नहीं है। कायर डरपोक होते हैं, परंतु अहिंसक कभी किसी अत्याचार को सहन नहीं करते हैं। वे समाज विरोधी शक्तियों का विरोध करते हैं।
अहिंसा के लाभ अनंत हैं। इससे व्यक्ति शांत रहता है। सामाजिक जीवन में अहिंसा का पालन करने से व्यर्थ के झगड़े समाप्त हो जाते हैं। गांधी जी ने अहिंसा के बल पर भारत से अंग्रेजों को भगाया। दूरदर्शन की लत, संकेत बिंदु, दूरदर्शन का बढ़ता प्रभाव, अनेक दुष्प्रभाव, सकारात्मक उपाय। किसी वस्तु या कार्य के प्रति आकर्षण लत होती है, ये हमेशा बुरी होती है। आज दूरदर्शन का प्रचार प्रसार चरम सीमा पर है। इस पर अनेक कार्यक्रम प्रसारित होते हैं। 24 घंटे के प्रसारण ने लोगों को दीवाना बना दिया है। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई छोड़कर टीवी पर चिपके रहते हैं। लगातार टीवी देखने से स्वास्थ्य का नुकसान होता है। मोटापे की समस्या के पीछे दूरदर्शन का सर्वाधिक हाथ है। दूरदर्शन से मनुष्य की एकाग्रता भी खत्म होती है। आंखों पर चश्मा भी टीवी को अधिक देखने से चढ़ता है। विज्ञापनों की दुनिया से उपभोक्तावाद का प्रचार हो रहा है। बच्चे व महिलाएं इनसे सर्वाधिक प्रभावित होते हैं। समाज व सरकार को चाहिए कि इस दिशा में कुछ सकारात्मक कार्य करे। हिमालय भारत का मुकुट, संकेत बिंदु, गौरव का प्रतीक, सच्चा प्रहरी, विभिन्न लाभ, प्राकृतिक सौंदर्य। जिस प्रकार मनुष्य के मस्तक पर मुकुट प्रतिष्ठा का प्रतीक माना जाता है, उसी प्रकार पर्वतराज हिमालय भी भारत की प्रतिष्ठा अथवा गौरव का प्रतीक है। हमारी संस्कृति में इसे देवभूमि स्वर्ग माना गया है। भारत की उत्तर दिशा में स्थित हिमालय हमारे देश का प्रहरी है। इसकी सर्वोच्च चोटी एवरेस्ट विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। यह भारत की उत्तरी सीमा पर पूर्व से पश्चिम तक फैला हुआ है। अपने विराट व्यक्तित्व के कारण यह पर्वतराज कहलाता है। इसके ऊंचे शिखर पूरा वर्ष बर्फ से ढके रहते हैं। अपार प्राकृतिक सौंदर्य के कारण पर्यटक आकर्षित होते हैं। इस पर पाई जाने वाली विविध जड़ी बूटियां, फल फूल तथा लकड़ी मनुष्य के लिए उपयोगी होती है। यह उत्तर से आने वाली बर्फीली हवाओं से भारत की रक्षा करता है। दक्षिण पश्चिम से उठने वाली हवाओं को रोककर यह भारत में वर्षा करवाता है। हिमालय से निकलने वाली गंगा, यमुना, सिंध, ब्रह्मपुत्र आदि नदियों के कारण उत्तर भारत का मैदान उपजाऊ है। हिमालय के तल प्रदेश में स्थित मसूरी, नैनीताल, देहरादून, श्रीनगर, शिमला आदि शहर प्राकृतिक सौंदर्य के कारण मशहूर हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अपने प्राकृतिक सौंदर्य तथा उपयोगिता के कारण हिमालय भारत का मुकुट है।